जीव है जिसकी गर्दन काट देने पर वह कुछ हफतों तक जिन्दा रहता है यहां बात दिसंबर की है बहुत कड़कडाती सर्दी पड़ रही थी रात का समय है और मोटू सो रहा है और बहुत जोर से खर्राते भर रहा है मोटू के खर्राते की वजह से पतलू को नींद नहीं आ रही लेकिन कुछ समय बीतने के बाद पतलू की सो जाता है लेकिन जब रात को बारा बचते हैं तो अचानक पतलू की नींद खुल जाती है पतलू को कुछ सुनाई देता है जब है गौर से सुनता है तो उसे गेट बजाने की आवाज आती है फिर पतलू दर्वाजा खोल कर बाहर जाता है तो देखता है बहार एक आदमी खड़ा है और उसके उपर सोने का प्रकाशा रहा है उस आदमी को देखकर पतलू डर जाता है, फिर वह आदमी पतलू से कहता है, तुम्हारा नाम पतलू है मैं जानता हूँ, आज से ठीक दो दिन बाद तुम्हारे दोस्त मोटू की मौत होने वाली है, तुम लोगों ने हमेशा दूसरों की मदद की है, किसी को परिशान नहीं क और बड़ों का कहना माना है, तुम दोनों बहुत अच्छे आदमी हो, इसलिए मैं तुम्हें यह बताने आया हूँ, दो दिन बाद मोटू की मौत हो जाएगी, यह सुनकर पतलू बहुत जोर से रोने लगता है, बाबा मोटू के बिना मैं भी मर जाऊंगा, मोटू से मैं बहुत प्यार करता हूँ, मोटू मेरे बच्पन का बहुत अच्छा दोस्त है, आप कोई उपाय बताएए, कोई तो उपाय होगा मोटू की जान बचाने का, फिर वह आदमी बोलता है, उपाय है लेकिन वह उपाय बहुत कठिन है, क्या तुम उस उपाय को कर पाओगे क्या बाबा आप मुझे उपाय बताएए, मैं सब कुछ करने के लिए तयार हूँ मेरे मोटू के लिए, तो वह बाबा बोलता है, काली पहाडी के उस पार एक जंगल है, उस जंगल में तुम्हें एक घर मिलेगा और उस घर में एक तांत्रिक बाबा रहता है, वह तुम्हारी कर सकता है, उसके पास एक जादूई पत्थर है, अगर वह पत्थर मोटू के उपर लाकर रख दो तो मोटू मरने से बच जाएगा, और मैं तुम्हारी दोस्ती देख कर बहुत खुश हुआ, तो मैं तुम्हें मेरी शक्ती से सीधा उस जंगल में पहुचा देता हूँ, ज जहां तुम्हें वह तांत्रिक मिलेगा, फिर वो बाबा पत्लू को अपने जादू से उस जंगल में पहुचा देता है, पत्लू जंगल में तांत्रिक को ढूनता है, और उसे तांत्रिक का घर मिल जाता है, फिर पत्लू तांत्रिक से मिलकर तांत्रिक को सारी बात बता दे थेर तांत्रिक बोलता है, लेकिन तुम्हें मेरे एक सवाल का जवाब देना पड़ेगा, अगर तुम्हारा जवाब सही निकला तो मैं तुम्हें वह पत्थर दे दूँगा, थेर पतलू बोलता है, मैं आपके सवाल का जवाब दूँगा, बस आप मेरे मोटू को बचा पर वह कुछ हफ्तों तक जिन्दा रहता है, फिर पतलू सोच में पढ़ जाता है, थोड़ी देर सोचने के बाद पतलू को जवाब आ जाता है, फिर पतलू बोलता है, आपके सवाल का जवाब कोक्रोज है, क्योंकि कोक्रोज ही ऐसा जीव है, जिसका सर काटने पर कुछ हफ् यह जवाब बिल्कुल सही था तांत्रिक पतलू से खुश होकर उसे वहां पत्थर दे देता है फिर पतलू मोटू के पास जाकर उसके ऊपर वहां पत्थर रख देता है इस तरह पतलू ने मोटू की जान बचा ली